Good evening everyone, welcome you all, you are watching Ajay blog lovers channels. आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो होंगे NATURAL GAS के टारगेट्स। अभी हो रहे हैं आठ बजकर एक मिनट, तो अभी भी काफ़ी टाइम है क्लोजिंग में, तो हम बात भी करेंगे NATURAL GAS की क्लोजिंग क्या पॉसिबल क्लोजिंग हो सकती है और कल के क्या टारगेट्स रहेंगे, कल क्या गैप अप होगा, गैप डाउन होगा, ठीक है, और कल की क्लोजिंग क्या रहेगी और आने वाले टाइम में शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में NATURAL GAS के क्या हालचाल रहेंगे। दूसरी बात, NATURAL GAS में क्या-क्या BREAKING NEWS आई है, उनका इम्पैक्ट क्या होगा क्रूड ऑयल के प्राइसेस में, और हम उसका ANALYSIS करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि ये वीडियो शुरू से लेके आखिर तक देखिए। ट्रस्ट मी गाइस, अगर आपने शुरू से लेके आखिर तक नहीं देखा तो आपको नहीं समझ आएगा, क्योंकि मेरे वीडियो बनाने का स्टाइल ही दोस्तों ऐसा है। अगर आपने फॉरवर्ड करके देखा, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता मैं कहाँ क्या बोलने वाला हूँ, कहाँ टारगेट देने वाला हूँ, कहाँ न्यूज़ ANALYSIS करने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो देखिए दोस्तों, और अगर आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल दबा दीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। ये मैंने दो वीडियो बनाए NATURAL GAS में दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्लियर कट बोला था, अगर आप ये दोनों वीडियो अगर पूरा देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने जब ये सेवन एट परसेंट ऊपर गया था और सेवन वन जीरो पे क्लोज हुआ था, तो मैंने बोला था उसके दिन कि ये सेवन ट्वेंटी के आसपास जाएगा, लेकिन फिर वापस से बहुत बड़ा करेक्शन होगा, यू टर्न लेगा। अगर आपको विश्वास नहीं था वो दोनों वीडियो जाके फुली देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। और एग्जैक्टली वही हुआ है। मैं अगर अभी यहाँ बोलूँगा तो आप लोग बोलेंगे कि ब्लफ खेल रहा है कि ना, ठीक है, क्योंकि मेरे जो प्रीमियम सब्सक्राइबर की कैटेगरी है, प्रीमियम सब्सक्राइबर का मतलब वो नहीं होता है जो आप सोच रहे हैं। मेरे प्रीमियम सब्सक्राइबर का मतलब होता है जो मेरे चैनल की मार्केटिंग करते हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ाते हैं दोस्तों, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचे। अगर वो करते तो उनको मैं इंस्टेंट पर्सनल असिस्टेंस भी देता हूं, जो मैंने यहाँ किया। मैं हम लोगों ने सिक्स नाइन्टी वन पे सेल कर दिया था दोस्तों, और अभी है ना हमने सिक्स एट्टी के आसपास अब इसको स्क्वायर ऑफ कर दिया था, तो हमने दो परसेंट के आसपास का प्रॉफिट दोस्तों कमा लिया था, जो मेरे प्रीमियम सब्सक्राइबर्स है। लेकिन ये अब जो वीडियो बना रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, जो मेरे नॉर्मल सब्सक्राइबर्स व्यूअर्स हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ प्रॉफिट का मैं यहाँ पे मार्जिन रखूंगा दोस्तों, डोंट वरी अबाउट इट। मैं यहाँ पे आपको टारगेट्स देने वाला हूँ, लेवल्स देने वाला हूँ, पूरा वीडियो देखिए दोस्तों प्लीज, राइट। तो ये आ गए हम क्रूड ऑयल पे दोस्तों। तो अब मैं जो न्यूज़ बताने वाला हूँ उसका मोटिव बता देता हूँ दोस्तों, उसका क्या कनेक्शंस है, राइट। मैं पॉइंट टू पॉइंट ही बात कर रहा हूँ, लेकिन मैं न्यूज़ का ANALYSIS क्यों कर रहा हूँ। देखो, सबसे पहली न्यूज़ है कि जो रशियन ऑयल का अगर कैप प्राइस कैप लग गया तो वो किसके लिए फायदे वाली बात होगी। आप मुझे बताइए, आप प्राइस कैप का मतलब समझते हैं ना कि एक फिक्स प्राइस कर दी, उससे ऊपर नहीं, राइट। अब उससे किसको फायदा होने वाला? उससे किसी को फायदा नहीं होने वाला, उससे सिर्फ यूएस, सऊदी अरब, इनको ओपेक कंट्रीज को फायदा होने वाला, तो वो पॉसिबल नहीं है, तो यह रूल आउट हो जाएगा। दूसरी न्यूज़ यही है कि US oil and gas producer can't save Europe this winter, जो हमने पढ़ चुके हैं पुराने वीडियोस में दोस्तों। मैंने पहले भी बोल चुका हर बार कि यूएस कुछ नहीं करने वाला यूरोप के लिए, वो खुद ही क्राइसिस से जूझ रहा है, वो यूरोप को क्या संभालेगा, right. High energy prices and Japan, देखो जापान में भी ट्रेड डेफिसिट आ गया दोस्तों। इस न्यूज़ को मैं क्यों बता रहा हूँ, यहाँ पे फिर से मैं लिंक कर देता हूँ दोस्तों।
मैं सारी कंट्रीज़ का लेखा जोखा बता रहा हूँ, ये बड़ी बड़ी कंट्रीज़ है। अगर यहाँ पे क्राइसिस आता है तो ऑल ओवर वर्ल्ड क्राइसिस आता है दोस्तों, ठीक है ना। इसलिए मैं एनर्जी क्राइसिस के लिए यहाँ पे ये न्यूज़ पढ़ रहा हूँ। High energy prices and Japan trend. दोस्तों जो जो भी डेवलप कंट्रीज है ना, वहाँ ज़्यादा क्राइसिस हो रहा है, आपने नोट किया होगा, क्योंकि वहाँ रीज़न बनता है दोस्तों, क्योंकि वहाँ जो कंजप्शन होता है वो लोग आलीशान तरीके से रहते हैं, राइट। उनके लिए पंखा चलाना, हमारे तो हम अगर कमरे में भी नहीं होते तो पंखे लाइट बंद कर देते हैं, राइट। उनके आराम से चलते रहते हैं, अय्याशी करते हैं, राइट। तो दोस्तों उनके कंजप्शन ज़्यादा होता है और जब उनको आदत लग जाती है और फिर उनको वो एनर्जी नहीं मिलती तो फिर तो उनका क्राइसिस ही हो गया ना उनके लिए, राइट। हमारे लिए तो नॉर्मल चीज़ हो गई है तीन चार घंटे लाइट जाना, लेकिन उनके लिए क्राइसिस हो गया, राइट। सो वो क्राइसिस हो रहा है कि सिर्फ डेवलप कंट्रीज में, डेवलपिंग कंट्रीज, बिकॉज यही कंट्रीज है वेस्टर्न जो ब्लॉक कर रखा है रशिया का नेचुरल गैस, बाकी हम तो दबा के बाई कर ही रहे हैं crude oil natural gas, right. China भी दबा के बाई कर ही रहा है। तो ये न्यूज़ मैंने इसलिए बताई है, मैं लिंक कर देता हूँ दोस्तों, ये न्यूज़ इसलिए बताई है क्योंकि इस न्यूज़ से ये पता चल रहा है कि crisis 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 crisis, energy crisis, energy crisis मतलब डिमांड क्या हो रही है, ज़्यादा ज़्यादा हो रही है, मतलब प्राइस हाइक, प्राइस हाइक मतलब नेचुरल गैस में ऊपर, ऊपर मतलब चांदी ही चांदी अपनी, राइट। दोस्तों ये हो गई हमारी नेचुरल गैस की एनालिसिस, राइट। इसमें और काफ़ी सारी न्यूज़ है दोस्तों, ठीक है ना, वो मैं एक्सप्लोर नहीं करना चाहूँगा। मैंने आपको लिंक दे दी, मैंने वीडियो भी बनाया कि आपको ये सारी न्यूज़ कौन-कौन से साइट पे देखनी है। ब्लूमबर्ग भी है, क्रूड ऑयल भी है, C N B C dot oil भी है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, राइट। वो वीडियो जाके देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। अब मैं आ जाता हूँ सीधे टारगेट्स पे। जो कुछ लोग मुझे बोलते हैं सर पॉइंट टू पॉइंट बनाओ, उनके लिए आ, सीधा कॉल्स देना पॉइंट टू पॉइंट होता है, तो मैं वही बता देता हूँ, ठीक है ना। तो जल्दी से आ जाते हैं six sixty seven point nine zero पे देख लीजिए आप, ये अभी ट्रेड कर रहा है। वन डे का चार्ट देख लेते हैं। मैं इंटरनेशनल मार्केट दिखा ही नहीं रहा हूँ, मैं सीधा इंडियन मार्केट दिखा रहा हूँ ताकि आपका टाइम सेव हो, ठीक है ना। तो वन डे का चार्ट है दोस्तों, लेकिन एक चीज़ है दोस्तों, अगर आपको लाइफ में कुछ करना है ना दोस्तों, ठीक है ना, तो कोई भी शॉर्ट तरीका नहीं है। अगर आपको सीखना है तो आप शॉर्ट वीडियो से नहीं सीख सकते। आप क्या लगता है अगर आपको शॉर्ट कॉल लेनी है तो एक एक मिनट के वीडियो बना दूं मैं, शॉर्ट वीडियो <laughs> लेके चले जाइए उसको, हैं, पाँच पाँच रुपए के गुब्बारे भेज दूं मैं, हैं। तो दोस्तों वो मैं वही कह रहा हूँ दोस्तों कि अगर आपको कुछ सीखना है, अगर आपको भगवान के भी दर्शन करने होते हैं ना, तो आपको जाना पड़ता है बहुत ऊंचे, राइट, तब जाके वहाँ मिलते हैं। अरे यार यहाँ पे तो आपको प्रॉफिट मिल रहा है, प्रॉफिट के लिए तो लोग क्या क्या कर लेते हैं यार। मुझे बताइए, अगर आपको सीधा सीधा एक प्रॉफिट मिल रहा है यहाँ पे, तो आप लंबा वीडियो भी नहीं देख सकते उसके लिए, गजब है। <laughs> खैर जिसको देखना है वो देखे, जिसको नहीं देखना देखे। मैं तो अपना नॉलेज दोस्तों ऐसे ही शेयर करता रहूंगा, ठीक है ना। Six seventy seventy point nine zero पे दोस्तों वन डे का ये चार्ट है, और वन वीक का चार्ट देख लेते हैं। वन वीक का चार्ट देख तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ बहुत बड़े रेजिस्टेंस वगैरह दिख रहे हैं। वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं। वन मंथ के चार्ट मुझे बीरिश लग रहा है। थ्री मंथ का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों।
अगर किसी को पता नहीं है तो दोस्तों मैं फिबोनाची सीरीज देखता हूँ इन दिस स्टाइल, राइट। मेरी स्टाइल अलग है, मुझे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों, मेरा माइंड में ही सारी लाइनें खिंच जाती है। वो जो आपने हरी ग्रीन <laughs> हरी नीली लाल पीली नीली है ना, वो सब यही अपने इतना एक्सपीरियंस हो चुका है, ठीक है ना। तो दोस्तों यार देखिए काफ़ी क्रिटिकल लेवल पे आ चुका है, ठीक है ना। अगर आप मुझसे एक चीज़ पूछते हैं कि तो अजय भाई यार आप तो शॉर्ट टर्म पोजिशनल ट्रेड बता दो तो क्या है, तो दोस्तों मैं पोजिशनल ट्रेड बता देता हूँ NATURAL GAS की, कि पोजिशनल ट्रेड ये होगी कि NATURAL GAS में सिर्फ पैसा ही पैसा है, आपको बाय करना है और खूब पैसा कमाना है, सिर्फ बाय करो और पैसा कमाओ दोस्तों, राइट। ये तो है NATURAL GAS में शॉर्ट टर्म के। शॉर्ट टर्म का मतलब ये नहीं होता है कि कल ही ऊपर चला जाएगा परसों ऊपर चला जाएगा दोस्तों। शॉर्ट टर्म का मतलब आई होप आप समझते होंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि स्विंग trading करें, भाई हमको तो डेली बेसिस का करना, हालांकि डेली डेली बेसिस में आपको पता है बड़ा अनप्रेडिक्टेबल रहता है, लेकिन हमारे पास उसका सोल्यूशन है तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो वन वीक का है दोस्तों, अगर ये 665 के नीचे, मेरे को ऐसा नजर आ रहा है कि 665 के नीचे अगर सस्टेन करता है, ध्यान से सुनिएगा, वापस से नहीं बताऊंगा, 667 के पास अगर ये सस्टेन करता है at least for one minute below 665, तो आपको शॉर्ट कर देना है। क्या कर देना है? शॉर्ट कर देना है। ये मैं आपके लिए बता रहा हूँ, फिर मैं मेरा अपना मैं क्या करने वाला हूँ वो मैं बताऊंगा। 667 पे आपको शॉर्ट कर देना है, ठीक है ना। और आपके टारगेट्स क्या रहेंगे? 655 के ऊपर के टारगेट्स रहेंगे, मतलब आप 1% का टारगेट आप मान के चलिए, वो प्रॉफिट आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। 655 के मतलब मैं 665 पे अगर आप कर रहे हो तो मुझे लग रहा है 658 पे आप स्क्वायर ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर ये 6 वापस से यहाँ पे रूट होके अगर 677 के ऊपर जाता है तो मैं इसको बाय कर लूंगा। तो ये तो है आपके लिए ओपिनियन, ठीक है ना। अब मेरा ओपिनियन मैं बताता हूँ, अगर ये 665 पे जाता है ना दोस्तों, तब भी मैं बाय करने वाला हूँ। क्यों? क्योंकि जैसे ही 665 के आसपास जाएगा, ठीक है ना, मुझे लग रहा है कि ये सस्टेन नहीं हो पाएगा। लेकिन मैं बता रहा हूँ, अपना ओपिनियन बता रहा हूँ दोस्तों, लेकिन आपको करना है रेंज के अकॉर्डिंग काम। मेरा अलग चलता है, मैं 665 के आसपास जैसे आया ना मैं दबा लूंगा इसको अच्छे तरीके से, ठीक है ना। उसके बाद नीचे जाएगा जैसे 658 वगैरह है, ठीक है ना, क्योंकि मैंने कंडीशन दी एक मिनट सस्टेन करना चाहिए 665 के नीचे, अगर नहीं करता है तो आपको नहीं करना है, राइट। तो मुझे लग रहा है कि मुझे चांसेस ये लग रहे हैं, जो मेरा हो सकता है दृष्टिकोण गलत हो, और होता है ऐसा नहीं, काफ़ी बार गलत होता है, लेकिन मेरे पास एसआईपी का मोड रहता है तो मेरी प्रोटेक्शन मनी है वो, राइट, ठीक है ना। तो 667 अब मैंने ये डिसाइड किया दोस्तों, मैं 667 पे भी बाय करूंगा, और अगर नीचे जाता तो मैं और बाय करूंगा, लेकिन आपको मैंने रेंज दे दी है 665 के नीचे अगर जाता है, वेट कर वन मिनट सस्टेन करता है तो आपको शॉर्ट कर सकते हो आप। और अगर 677 के ऊपर जाता है तो फिर से मुझे 700 के टारगेट्स दिख सकते हैं दोस्तों, राइट। तो यहाँ देख लेते हैं दोस्तों क्या हालचाल है एक बार और सिक्स मंथ का। आ, अगर यहाँ से दोस्तों अगर जाएगा ही ऊपर, अब मैं एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, पूरा चार्ट का एनालिसिस कराया मैंने तो काफ़ी चीज़ें निकल के आ रही दोस्तों। अगर ये यहाँ से ऊपर जाता है, ठीक है ना, अगर ऊपर जाता है तो मुझे लग रहा है कि एक ऊपर किस तरीके से जाएगा मैं आपको पैटर्न बता देता हूँ। ऊपर जिस तरीके से नीचे आया ना दोस्तों, ये वाला जिस तरीके से ये नीचे आया यहाँ से और जिस तरीके से ये ऊपर गया, बस यही पैटर्न रहेगा। अभी यहाँ से अगर ऊपर जाना होगा ना दोस्तों, तो ये धीरे धीरे ऊपर नहीं जाएगा, ये लबाएगा लंबी छलांग। जी हाँ, लंबी छलांग 667 से सीधा 680 के आसपास, 678 के आसपास आएगा ये दोस्तों, ठीक है ना। अगर नहीं भी लगाता है तो मैं यहाँ बाय करूंगा। मेरा बाय है 667 के आसपास, मैं बाय कर दूंगा। मैंने रखा रखी है अपनी 667, अगर वो आता है मैं फटाफट से बाय कर दूंगा। फिर मैंने एस I P maintain कर रखी है। अब दोस्तों मैं एक लास्ट चीज़ बोल देता हूँ कि कभी कभार होता है जैसे 6% डाउन चला गया, ये तो आप मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स से तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि आपको शॉर्ट करना है और आपने मुनाफा कमा लिया। लेकिन जो कुछ लोग फंस जाते हैं, काफ़ी लोग होते हैं जो फंस जाते हैं, किसने प्रेडिक्ट किया कि 6% डाउन जाएगा 700 के ऊपर, राइट? तो वो फंस गए। अब उनका क्या करना है, तो उनको देखो यही एक स्ट्रैटेजी होती है जो हम लोग यूज़ करते हैं। तो लेडीज लेडीज एंड जेंटलमैन, वो स्ट्रैटेजी है, आपको सबको पता है मेरे एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर को, एस I P average. अगर आपको शॉर्ट करना है तो भी आप एवरेज में करिए। अगर आपके पास 5 लाख रुपए हैं तो आप उसको टुकड़ों में बांट दीजिए, दो दो लाख, दो दो लाख, राइट? उसका लोट ले लीजिए आप, समझ रहे हो? इस तरीके से, इस तरीके से अगर आप करोगे ना दोस्तों, मैंने इस तरीके से न जाने कितने रुपए कमाए, सबके सामने है, क्योंकि मैं वीडियो बनाता हूँ उसी समय ट्रेड करता हूँ, मैंने सबको बोला है, ठीक है ना, और सबको पता है मैंने कितना कमाया, राइट? तो दोस्तों वो एक मंत्र है, गुरु मंत्र है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता दोस्तों कि आपको बिना कोई सर पाँव के नॉलेज के और आप एस I P करते रहिए, सिर्फ अपने जोश जोश में कि मेरी तो प्राइस ये, मेरी प्राइस ये, ऐसे नहीं चलता। आपको जियो पॉलिटिकल न्यूज़, क्रूड ऑयल से रिलेटेड न्यूज़, नेचुरल गैस से रिलेटेड न्यूज़, ये सारी आपको देखनी पड़ती है, तभी जाके तभी जाके आपको पता चलता है कि you know actual में शॉर्ट टर्म में क्या टारगेट्स होने वाले, क्या विजुअलाइजेशन होते हैं, राइट? तो वो मैं कर लेता हूँ दोस्तों, और मेरा एक्सपीरियंस 7 टू 8 ईयर का एक्सपीरियंस वो हमेशा मेरे काम आता है। और एक चीज़ मैं जाते जाते बोलना चाहता हूँ दोस्तों, ये वीडियो लंबा हो गया है, लेकिन मेरा जो आ, मैं बता देता हूँ आपको, मेरे जो टारगेट्स क्लिक करते हैं ना, काफ़ी लोग बोलते हैं सर गजब ही जजमेंट आपका, राइट? तो दोस्तों वो मैं आपको मेरा सीक्रेट शेयर करता हूँ, मेरा जो जजमेंट है वो टेक्निकल चार्ट से ज़्यादा नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। मेरा जजमेंट किसी और की वजह से, जो मैं आपको यहाँ बोल बोल के थक गया हूँ, राइट? तो इसीलिए मैंने मोटिवेशनल अलग ही बना दिया ताकि ये वीडियो लंबा ना हो, बाकी के सारे मोटिवेशनल्स वगैरह वीडियो मैं वहाँ डालूँ, राइट? तो वो चीज़ है दोस्तों, जब तक आप अपना माइंडसेट क्लियर नहीं करेंगे, आपको रिस्क एपेटाइट अच्छी नहीं रहेगी आपकी, ठीक है ना, तब तक मुझे नहीं लगता कि आप कुछ कर पाएंगे लाइफ में, specially in the natural gas में, राइट? तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ आ गया होगा। मैं वापस से समराइज कर देता हूँ। टारगेट्स 665 के नीचे जाता है दोस्तों, ठीक है ना, तो 665 के नीचे जाता है तो आपको क्या करना है, बाय करना है। और अगर नहीं जाता है दोस्तों, ठीक है ना, तो देखिए अभी ये जो क्या जा रहा है, आ, ठीक है, ये देखिए 8.93% नीचे चला गया दोस्तों, ठीक है ना। तो आप सोच सकते हो इंडियन मार्केट कहाँ जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये मुझे नहीं पता कि ये यहाँ पे रियल डेटा है या यहाँ पे हैंग, ओके 667.90 पे है। आपको 667 पे मैं बाय करने वाला हूँ दोस्तों इसको, लेकिन आपके लिए मैंने रेंज दे दी है 665 के नीचे शॉर्ट करना है और 677, अ, ऊपर आपको बाय करना है, लेकिन कंडीशन 1 मिनट सस्टेन करना चाहिए। और मैं यहाँ पे दोस्तों 667 पे बाय करने वाला हूँ दोस्तों, ठीक है ना। आगे के टारगेट्स देखेंगे क्या होने वाले हैं। मैं शॉर्ट टर्म में बुलिश रहने वाला हूँ। डिस्क्लेमर दे देता हूँ दोस्तों कि यहाँ पे जो भी मैंने बातें की है, ट्रेड जो भी मैंने ओपिनियन दिए हैं वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से है। अगर आपको कोई ट्रेड करना है या इन्वेस्टमेंट करना है, कुछ भी करना है NATURAL GAS में, तो I would, uh, suggest you please consult your financial advisors और do your own research before doing any kind of investment, any kind of trading and all, right. So because I'm not responsible for your, uh, profit and losses, because I'm not a certified SEBI advisor, I'm not a certified any financial advisors. I can only share my opinion and I can give you some educations if you really want to, uh, uh, get it, right? So I hope you understand my videos and, uh, whatever I want to share here. So that's it with this quote. This is Ajay and signing off.